Hey everyone, welcome to Unacademy and I hope you are doing absolutely awesome. उम्मीद करता हूँ कि आप सब बहुत अच्छे होंगे और मैं हूँ आपका दोस्त, आपका एजुकेटर Aman Sharma, आप लोगों के लिए आज के PIB Analysis के साथ। Good morning everyone, good morning guys, how are you all doing? कैसे हैं आप सब? Good morning, good morning everyone, good morning, good morning, good morning. Okay, चलिए शुरू करते हैं अपने आज के, अ, PIB Analysis को। अ, आज का एनालिसिस बड़ा इंटरेस्टिंग होने वाला है क्योंकि आज हम लोग बहुत सारी मज़ेदार चीज़ें कवर अप करने वाले हैं आज के एनालिसिस के अंदर। स्टार्ट करने से पहले एक बहुत ही सुंदर बात आप लोगों के लिए, सबके लिए एक बहुत ही सुंदर बात याद रखो। अगर आपने कोई भी सपना देखा है, अगर आपका कुछ भी अचीव करने का मन है, सपना है, so you all are always beginners. सबको जीरो से ही स्टार्ट करना पड़ता है। इस दुनिया में ऐसा कोई व्यक्ति नहीं है जो सपना देखे और एकदम से उसको वो सपना मिल जाए। He is always a beginner and with his strength, with his patience, dedication and learning, वो अपने ड्रीम को रियलिटी में बनाने की कोशिश करता है। मेन मकसद यही है कि you need to have a passion, you need to have a passion to reach above the sky. सितारों तक पहुँचने के लिए आप लोगों के लिए पैशन होना बहुत जरूरी है। अगर पैशन नहीं होगा तो कुछ भी अचीव नहीं कर पाओगे।
इसके साथ साथ गाइज आप लोग मेरे साथ अनअकैडमी प्लस पे जुड़ सकते हैं। अनअकैडमी प्लस पे जहाँ पे इंडिया के टॉप एजुकेटर्स आप लोगों को फ्री लाइव क्लासेस प्रोवाइड करते हैं। Just use the code AMANSYT10 when you are going for Unacademy's Plus subscription. आपको 10% का डिस्काउंट मिलेगा। अगर आप लोग नवंबर से पहले मतलब अक्टूबर मंथ में ले लेते हैं तो आपको एक्स्ट्रा पैसे ऑप्शनल के लिए नहीं खर्च करने होंगे। कोई और दिक्कत हो तो आप लोग मुझे पर्सनल मैसेज करके भी अपने सवालों के जवाब प्राप्त कर सकते हैं। स्टार्ट करते हैं आज के PIB Analysis के साथ। सबसे पहली खबर हम लोगों को देखने को मिलती है इंडिया मेट्रोलॉजिकल डिपार्टमेंट से रिलेटेड, आईएमडी से रिलेटेड। हुआ क्या है, IMD India meteorological department commissioned flash flood guidance system. Flash flood guidance services को कमीशन किया गया है साउथ एशिया के लिए। इंडिया ने ये flash flood guidance service launch किया है specifically for South Asian countries, मतलब इंडिया, बांग्लादेश, भूटान, नेपाल और श्रीलंका के लिए, जिससे फ्लड्स की फोरकास्टिंग हम लोग समय से पहले कर सकें। और ये फोरकास्टिंग एक नॉर्मल फोरकास्टिंग नहीं होगी, ये एक इम्पैक्ट बेस्ड फोरकास्टिंग होगी। This will be a impact based forecasting जो कि बहुत ज़्यादा सडन होती है और एकदम से किसी फ्लैश फ्लड की वजह से वाटर लेवल उस शहर का ऊपर हो जाता है। जो ये फ्लैश फ्लड गाइडेंस सर्विस है, it is first of its kind in South Asian countries, namely India, Sri Lanka, Nepal, Bhutan and Bangladesh. असलियत में ये एक तरीके का सिस्टम है जो कि हम लोगों को रियल टाइम इंफॉर्मेशन प्रोवाइड करेगा to support the development of warning for flash floods about 6 to 12 hours in advance of the watershed level. जब वाटरशेड लेवल बढ़ेगा उससे 6 से 12 घंटे पहले हमारे पास सारी इंफॉर्मेशन आ जाएगी कि क्यों फ्लड होने वाले हैं और इस फ्लड का इंपैक्ट क्या होगा, क्योंकि मैंने आपको बताया ये एक इंपैक्ट बेस्ड फोरकास्टिंग है। They will also tell you about the impacts कि इस पर्टिकुलर चीज के क्या-क्या इंपैक्ट होंगे। Okay guys, IMD has tested the performance of system during the recent monsoon season और ये देखने को मिला कि एक बहुत ही बेहतरीन सिस्टम है ये। सिस्टम के अंदर साइंस, डायनामिक्स और डायग्नोस्टिक तीनों टेक्निक का इस्तेमाल किया गया है और रिस्क, रिस्क के बारे में वो हमें 24 घंटा पहले बता देता है और थ्रेट के बारे में 6 घंटा पहले बता देता है।
And all the guidances are provided by the Regional Center of the National Meteorological and Hydrological Service, National and State Disaster Management Authority और बाकी सारे स्टेक होल्डर्स जो कि इसके अंदर इन्वॉल्व हैं। फ्लैश फ्लड का मतलब होता है एकदम से फ्लड आ जाना। देखो फ्लड देखो कैसे आते हैं। एक तो फ्लड इसलिए आएगा कि आपके जो ग्लेशियर्स होंगे वो मेल्ट होंगे तो वो वाटर लेवल बढ़ता रहेगा, उसके बाद फ्लड आएगा। दूसरा, कभी कभार हैवी रेनफॉल की वजह से फ्लैश फ्लड होने के चांसेस हो जाते हैं, एकदम से फ्लड या लैंडस्लाइड हो गई तो एकदम से फ्लड आ जाएगा। हम इन चीज़ों को फ्लैश फ्लड के नाम से जानते हैं। They are known as flash flood. ठीक है, Instagram ID, you can just go on to study I S dot Aman, just search out study I S dot Aman. चलो, इस फ्लैश फ्लड की जो रिकॉग्निशन है, it, it the recognition, the recognizing that flash flood have a particularly disaster impact on the lives and properties. 15th World Meteorological Organization की कांग्रेस ने अप्रूव किया था कि हम लोग इस फ्लैश फ्लड गाइडेंस सिस्टम को ग्लोबल कवरेज के साथ इंप्लीमेंट करेंगे। इसलिए वर्ल्ड मेट्रोलॉजिकल ऑर्गेनाइजेशन ने इसके अंदर हम लोगों को सपोर्ट किया है। Now what are flash floods? अब ये जो आपका डिजास्टर मैनेजमेंट वाला टॉपिक है उससे सवाल तो कम आते हैं UPSC के अंदर, बट फिर भी disaster management is a important topic in your GS paper number 3। याद रखना, आपके जीएस पेपर नंबर 3 में डिजास्टर मैनेजमेंट एक इंपॉर्टेंट टॉपिक है और उसके अंदर दो चीजें हैं, एक तो डिजास्टर मैनेजमेंट का टॉपिक है, एक टॉपिक है जियोलॉजिकल फिनोमेना का। ठीक है, दो टॉपिक है, disaster management, geological phenomena. So what are flash floods? Flash floods क्या होते हैं? Flash floods are rapid flowing of low lying areas like washes, river, dry lake, depression. वहां पे एकदम से पानी का लेवल बढ़ जाता है। It may be caused by heavy rain associated with severe thunderstorm, hurricanes, tropical storm और मेल्ट वाटर फ्रॉम आइस और snow flowing over the ice sheet और स्नोफील्ड। फ्लैश फ्लड कब होते हैं? जब नेचुरल आइस या डेब्रिसेस कोलैप्स कर जाते हैं, उस समय पर फ्लैश फ्लड होते हैं। या ह्यूमन स्ट्रक्चर कोलैप्स हो जाता है, उस समय पर हम लोगों को फ्लैश फ्लड देखने को मिलता है। फ्लैश फ्लड्स लोकलाइज्ड इवेंट होते हैं, बहुत शॉर्ट ड्यूरेशन के लिए होते हैं, पर उनका जो इम्पैक्ट होता है वो बहुत बड़ा होता है, क्योंकि देखो एक बहुत छोटे समय के लिए आ रहे हैं, इट्स इंस्टेंटेनियस, इसीलिए उनका इम्पैक्ट छोटे कम समय के लिए रहता है, पर वो बहुत हैवी इम्पैक्ट होता है।
हमारे पास सबसे बड़ी प्रॉब्लम फ्लैश फ्लड के अंदर यही थी, we did not had a flash flood warning capabilities और कैपेसिटीज, जिसको अभी डेवलप किया गया। नेचुरल एनवायरनमेंट को, ह्यूमन लाइफ को, सबको impact flash flood. Clear now guys, there has been a price rise of onion. Onion के प्राइस राइजेस हमें बढ़ते हुए नजर आ रहे हैं और अनियन के प्राइस राइज हो क्यों रहे हैं? Government has stepped up disposal of onion from the buffer stock. सरकार के पास जो बफर स्टॉक में अनियन रखा हुआ है, सरकार अब उसे निकाल रही है। नाउ गाइस, पॉइंट को ध्यान से सुनना। हम लोग रिसेंटली तीन फार्म बिल लेकर आए, हम लोग तीन फार्म बिल लेकर आए जिसमें एक अमेंडमेंट हम लोगों ने एसेंशियल कमोडिटी एक्ट के अंदर किया। जब हम लोगों ने एसेंशियल कमोडिटी एक्ट के अंदर अमेंडमेंट किया है, उसके अंदर onion is one of the commodity जिसको बाहर किया गया एसेंशियल कमोडिटी की लिस्ट से। अब वो एसेंशियल कमोडिटी नहीं है, अब वो एसेंशियल कमोडिटी नहीं है, मतलब बहुत सारी सिचुएशंस में अनियन की होर्डिंग हो सकती है, बहुत सारी सिचुएशन में अनियन का बफर जनरेट किया जा सकता है और इसकी वजह से अनियन के प्राइसेस बढ़ते हुए नजर आ सकते हैं। This can be one of the condition जिसका शुरू से ही डर लग रहा था। ऑल्दो अभी जो हमें कंडीशन अनियन के प्राइसेस की नजर आई है उसका, उसका कोई रिलेशन नहीं है, उसका कोई रिलेशन नहीं है। एक और बहुत फैक्चुअल बात आप लोगों के लिए कि जब भी इलेक्शन का सिनेरियो आता है, whenever there is a election scenario, किसी भी स्टेट के अंदर इलेक्शन सिनेरियो आता है, सरकार उस समय पर प्याज के दाम बढ़-, बढ़वाने की बिल्कुल भी टेंशन नहीं ले सकती। प्रॉब्लम क्या है कि जो होलसेल प्राइसेस हैं अनियन के वो बढ़ रहे हैं, उसका रिपल इफेक्ट, रिपल इफेक्ट मतलब उसका साइड बाय साइड इफेक्ट हम लोगों को कंज्यूमर मार्केट में भी देखने को मिल रहा है। पर प्राइसेस के बढ़ने के कारण क्या है?
प्राइस राइज हमेशा आप देखोगे नवरात्रि के बाद हमें बढ़ती हुई नजर आती है, because there are reported excessive rainfall in some region. जो कल्टीवेशन है महाराष्ट्र के अंदर राबी क्रॉप की वो थोड़ी डिले हो जाती है, स्टोर्ड राबी क्रॉप जो है वो मार्केट में आने लगती है, इंपोर्टेड अनियन सही समय से आ नहीं पाते, ये मेन रीजंस हैं। तो essential commodities act 2020 provides for the circumstances कि अगर किसी भी चीज़ के प्राइस बढ़ जाते हैं तो उनके ऊपर क्या लगाई जाती है, स्टॉक लिमिट लगाई जाती है। दोस्तों हम लोग उसके ऊपर एक स्टॉक लिमिट लगा सकते हैं। The prices of onion have increased by more than 100% when compared with the average of the last 5 years. Government अब स्टॉक लिमिट करने की गवर्नमेंट ने बात करी अनियन के ऊपर। Further onion are also being disposed of through open market sales. इसके साथ साथ जो अनियन की अवेलेबिलिटी है मंडीज के अंदर, उनको फैसिलिटेट करने के लिए हम लोग अनियन का इंपोर्ट भी बढ़ा रहे हैं, <clears throat> प्याज का इंपोर्ट बढ़ा रहे हैं, पर फिर भी प्याज के प्राइजेस हमें लगातार बढ़ते हुए नजर आ रहे हैं। मूविंग ऑन, अगला article international snow leopard day हम लोगों ने twenty third of October को बनाया था दोस्तों, आप देख सकते हो these are the snow leopard. And जो हमारे स्नो लेपर्ड हैं they are under the endangered species, वो पार्ट है एंडेंजर्ड स्पीसीज का। Project snow leopard, project snow leopard is a programme under the ministry of environment, forest and climate change, जिसका मेन मकसद है कि हम लोग हमारे देश की जो यूनिक एंड नेचुरल हेरिटेज है high altitude wild life population की, उसको प्रोटेक्ट कर सकें। देश के अंदर Policies, एक्शंस, इन सबको प्रमोट करना, ये हमारा एक मकसद है। जो लोकेशन है इस प्रोजेक्ट की, it is all biologically important landscape in the Himalayan high altitude in the states UTs of Jammu and Kashmir, Ladakh, Himachal Pradesh, Uttaranchal, Sikkim, Arunachal Pradesh. ये जो रीजन्स हैं यहाँ पर हम लोगों को स्नो लेपर्ड देखने को मिलते हैं। हम लोगों ने प्रोजेक्ट स्नो लेपर्ड 2009 में लॉन्च किया था, जिससे नॉलेज बेस्ड और एक अडेप्टेड कंजर्वेशन फ्रेमवर्क हम लोग ला सकें। खास बात यह थी कि इसके अंदर हम लोगों ने लोकल कम्युनिटी को इन्वॉल्व किया, जो लोकल लोग हैं उनको हम लोगों ने इन्वॉल्व किया, जो कि स्नो लेपर्ड रेंजेस के अंदर जो लोकल ट्राइबल ग्रुप्स हैं जो शेयर करते हैं। गवर्नमेंट ने स्नो लेपर्ड को एक फ्लैगशिप स्पीसीज के रूप में रिकॉग्नाइज किया है in the high altitude Himalayas. Not only this is a flagship species, ये की स्टोन स्पीसीज भी है। की स्टोन स्पीसीज वो स्पीसीज अगर उनके ऊपर कोई इंपैक्ट होता है तो पूरे इकोसिस्टम के ऊपर एक बड़ा इंपैक्ट हम लोगों को देखने को मिलता है।
इस प्रोजेक्ट की ज़रूरत क्या थी दोस्तों? क्लाइमेट इतना हार्श होता जा रहा है, टोपोग्राफी डिक्रीज होती जा रही है, हम लोग एग्रीकल्चर की तरफ और बहुत सारी इंडस्ट्रीज की तरफ मूव ऑन कर रहे हैं, और इसका सबसे बड़ा इम्पैक्ट हुआ है वाइल्ड हर्बीवोरस स्पीसीज के ऊपर। They are left out, they are declining due to increase in the livestock population. This is leading to increased dependence on wild predators such as the snow leopard. तो यहाँ पर प्रीडेटर्स के पास अप्रोक्स यहाँ पर पूर्ण मात्रा में प्रे ही नहीं है, खाना ही नहीं है। पोचिंग एक बहुत बड़ा थ्रेट है and there are increasing reports of conflict due to crop depredation by the wildlife, कि वाइल्ड लाइफ खाने खाने को ढूंढते ढूंढते क्रॉप्स को भी बर्बाद कर रही हैं, क्योंकि वो क्रॉप्स उनके खाने की जगह पे बनाई गई। मिलिट्री, पैरामिलिट्री पर्सन्स भी अपनी रोड नेटवर्क बना रहे हैं उन इलाकों में। They are also settling near the key mountain passes. इससे बहुत सारी जो वाइल्ड लाइफ स्पीसीज हैं जैसे टिबेटियन अर्गाली, ओबेस अमन या वाटरफॉल, उनके ऊपर भी इम्पैक्ट पड़ा। हमारे high altitude Himalayas wild life को सपोर्ट करते हैं, पर हम लोगों की वजह से ही वाइल्ड लाइफ का नुकसान हो रहा है। क्लियर? चलिए आगे बढ़ते हैं। Guys, India has assumed the chairmanship of the governing body of International Labour Organization. हम लोगों ने आईएलओ की जो चेयरमैनशिप है उसको फाइनली रिज्यूम कर दिया। Now we are the chairman of ILO. हमारे Apurva Chandra ji, Apurva Chandra ji, secretary of labour and employment, has been elected as the chairperson of the governing body of the ILO, International Labour Organization. October 2020 से जून 2021 तक ये वहाँ पे गवर्न करेंगे। ये एक अपने आप में बहुत रेप्यूट की पोजीशन है, इससे हमारी, हमारा मान सम्मान बढ़ेगा पूरी दुनिया में। Governing body is the apex executive body जो कि आईएलओ की सारी Policies, प्रोग्राम्स, एजेंडा को डिसाइड करती है कि what is the programme, policy and agenda of the International Labour Organization. What is ILO? ये आईएलओ जैसी ऑर्गेनाइजेशन करती क्या है? International Labour Organization is a United Nations agency dealing with labour issues, particularly international labour standards, social protection and work opportunities for all. इन चीज़ों पे ये फोकस करती। It is the only tripartite agency जिसको ट्रीटी ऑफ वर्सली, जो कि 1919 के अंदर साइन हुई थी, treaty of Versailles, treaty of Versailles के को स्टैब्लिश करके इसको साइन आउट किया गया था। मेन मकसद यही था कि जिस तरीके से इंडस्ट्रियल रिवॉल्यूशंस हो रही हैं, जिस तरीके से पूरी दुनिया के अंदर कंफ्लिक्ट लाइक सिचुएशन चल रही है, जो लेबर है उनका नुकसान ना हो। It is the first specialized agency of the United Nations in the year 1946. ILO एक बहुत इंपॉर्टेंट रोल प्ले किया है in promoting labour and human rights. खासकर जब आप देखोगे ना ग्रेट डिप्रेशन आया था नाइनटीन थर्टीज़ में, उस समय पर लेबर राइट्स को एनफोर्स करने में, इंश्योर करने में आईएलओ ने ही मदद करी। Even decolonisation process South Africa के अंदर आईएलओ ने ही प्रमोट किया और इसके लिए आईएलओ को 1969 में नोबेल पीस प्राइज से सम्मानित भी किया गया था। Because ILO is promoting peace among different different classes, अलग अलग क्लास के लोगों के बीच में पीस प्रोस्पेरिटी प्रमोट कर रही हैं, जस्टिस एंड फेयर वर्क देने की कोशिश कर रही हैं हमारे workers. It is the only tripartite United Nation organisation, मतलब इसके अंदर सरकार, वर्कर्स और एम्प्लॉयर्स तीनों पार्टिसिपेट करते हैं, स्टैंडर्ड सेट आउट करते हैं जिससे Policies, प्रोग्राम्स और बेहतर हो सकें। The four strategic objectives at the heart of this decent work agendas are कि डेवलप करते हैं स्टैंडर्ड्स, फंडामेंटल प्रिंसिपल्स, मैन और विमेन को इक्वल एक्सेस टू वर्क मिल सके, इक्वल अपॉर्चुनिटी मिल सके, जेंडर पैरिटी हो पेमेंट के अंदर। दे स्ट्रेंथन ट्राइपार्टिज्म, सोशल डायलॉग, कि मतलब कोई भी अगर रिफॉर्म आ रहा है, जैसे मान लो अभी हमारे देश में लेबर लॉस के अंदर रिफॉर्म आए, तो वो सरकार अकेले ना ले, सरकार, वर्कर्स और एम्प्लॉयर्स तीनों साथ में मिलके रहे, जिससे सोशल प्रोटेक्शन जनरेट हो सके। ये मेन मकसद है इंटरनेशनल लेबर ऑर्गेनाइजेशन का। गाइस, इंटरनेशनल लेबर ऑर्गेनाइजेशन के टोटल आठ कन्वेंशन होते हैं। देखो आप लोग, forced labour convention, abolition of forced labour convention, equal remuneration convention, discrimination convention, minimum age convention, worst form of child labour convention, freedom of association convention, right to organise और एंड कलेक्टिव बार्गेन कन्वेंशन। पर इंडिया ने इन सारे कन्वेंशंस में से सिर्फ और सिर्फ छह को अप्रूव किया है। इंडिया ने आईएलओ के आठ कन्वेंशन में से, हम लोगों ने आईएलओ के आठ कन्वेंशन में से सिर्फ और सिर्फ छह को ही अप्रूव किया है।
ठीक है, India has not ratified the Freedom of Association and Protection of Right to Organize Convention number 87 and Right to Organize and Collective Bargain Convention 1949. याद रखना, इंडिया ने सारे के सारे जो लेबर हैं, जो लेबर ऑर्गेनाइजेशन के जो कन्वेंशन हैं उनको अप्रूव नहीं किया है। India is not ratified two of the conventions, only 6 fundamental conventions हम लोगों ने रेक्टिफाई किए हैं, सारे नहीं किए हैं। India is one of the founding member of the ILO और हम लोग परमानेंट मेंबर 1922 के अंदर बन गए थे। पहला ILO office in India was inaugurated in 1928। Basically ये दो conventions involve the granting of certain rights that prohibit under the statutory rules for government employees. तो इसीलिए हम लोगों ने इन दोनों को अभी तक साइन आउट नहीं किया है। क्लियर? अभी तक क्लियर है सबको? गुड। चलो, Indian astronomers uncover mystery behind decline of star formation rate after its peak 8 to 10 billion years ago. There is a team of astronomers जो कि national centre for radio astrophysics से बिलोंग करती है, रमन रिसर्च इंस्टीट्यूट से बिलोंग करती है जो कि एक ऑटोनॉमस इंस्टीट्यूट है department of science and tech के अंदर। They are measuring the atomic hydrogen content of galaxies, कि गैलेक्सी के अंदर एटॉमिक हाइड्रोजन का कितना कंटेंट रहा। नौ ये अपने आप में बड़ी फैसिनेटिंग न्यूज़ है, बिकॉज हम लोग दुनिया के अंदर हाइड्रोजन कंटेंट ढूंढ रहे हैं, हम लोग गैलेक्सी के अंदर हाइड्रोजन कंटेंट ढूंढ रहे हैं, because hydrogen is the first thing, hydrogen is the first thing जो कि डेवलप हुई। For the first time hydrogen content को मेजर किया गया, पहली बार हम लोगों ने मेजर किया क्योंकि साइंटिस्ट अभी तक लगातार यही देख रहे हैं there is a decreasing rate. Stars जिस स्पीड में पहले बनते थे अब इस स्पीड में स्टार नहीं बनते हैं भाई। और इस मिस्ट्री को खोजने के लिए हाइड्रोजन का सहारा लिया गया, because atomic hydrogen is the basic component. देखो गैलेक्सीज जो होती हैं वो गैस और स्टार्स से बनती हैं। This gas converts to star with time.
और इस कन्वर्जन को समझने के लिए हमें एटॉमिक हाइड्रोजन गैस को मेजर करना पड़ेगा, जो कि प्राइमरी फ्यूल है स्टार फॉर्मेशन का। स्टार को बनने के लिए हाइड्रोजन गैस की जरूरत पड़ती ही पड़ती। Astronomers have long known that galaxies formed stars at a higher rate when the universe was young than they now do. मतलब यूनिवर्स अब थोड़ा सा बुढ़ा हो गया है, तो एक एवरेज गैस कंटेंट को ढूँढने की कोशिश की जा रही है। इस डिक्लाइन को खोजने की कोशिश की गई, ये किसी को नहीं पता, but mostly because there was no information about atomic hydrogen gas at that time. हमें नहीं पता था जब तक हमारे पास कंपैरिजन नहीं होगा कि भाई पहले इतनी थी अब इतनी हो गई है, तो हम लोग कैसे बता पाएँगे। नई रिसर्च ने जिसके अंदर हम लोगों ने upgraded giant metrewave radio telescope का इस्तेमाल किया to measure the atomic hydrogen content of the galaxies seen as they were 8 billion years young ago. तो यहाँ पर देखने को मिला डिटेल्स के हिसाब से, यहाँ पे हमें यही चीजें देखने को मिली कि मेजर किया जा रहा है, ठीक है। They are trying to uncover, they are trying to uncover this mystery, ठीक है। चलो, sustainable processing of municipal solid waste, waste to wealth. तो C S I R C M E R I ने एक municipal solid waste processing facility को डेवलप किया है। They have developed municipal waste processing facility. जो नई फैसिलिटी है उसके अंदर सॉलिड वेस्ट को ट्रीट आउट किया जाएगा। We are treating solid waste और इसको डिस्पोजल ऑफ सॉलिड वेस्ट इसको साइंटिफिक वे में हम लोग कर सकें, सॉलिड वेस्ट को डिस्पोज ऑफ कर सकें according to the solid waste management rules of 2016, जो कि Union Ministry of Environment Forest and Climate Change prescribe करती है, उसके हिसाब से हम लोग करने की कोशिश कर रहे हैं, ठीक है। मेन चीज़ यह है कि इसके अंदर हम लोग मैकेनिकली सेग्रीगेट सिस्टम का इस्तेमाल कर रहे हैं कि जो सॉलिड वेस्ट होगा उसको सेग्रीगेट कर देंगे कि भाई ये मेटालिक वेस्ट है, ये बायोडिग्रेडेबल वेस्ट है, ये नॉन बायोडिग्रेडेबल वेस्ट है। इस तरीके से हम लोग सेग्रीगेट कर देंगे। जो बायोडिग्रेडेबल कंपोनेंट होगा इस वेस्ट का, उसको एक एनारोबिक मतलब विदाउट एनी ऑक्सीजन एनवायरनमेंट में, जिसको हम लोग बायोगैसिफिकेशन कहते हैं, उसके थ्रू हम लोग इसको सॉलिड वेस्ट को कन्वर्ट आउट करेंगे। इस प्रोसेस के अंदर हम लोग बायोगैस का इस्तेमाल करते हैं, कन्वर्ट करते हैं ऑर्गेनिक मैटर को, and biogas can be used as fuel for cooking purpose also. इस गैस को यूटिलाइज करते हैं गैस इंजन के अंदर और फिर हम लोग इसकी मदद से इलेक्ट्रिसिटी भी जनरेट करा पाते हैं। जो रेजिड्यू होता है, जो वेस्ट होता है इस बायोगैस प्लांट का, उसको भी नेचुरल प्रोसेस के थ्रू, वर्मी कंपोस्टिंग के थ्रू, मतलब अर्थ वॉर्म्स की मदद लेकर हम इसको भी कन्वर्ट आउट कर देते हैं, ठीक है, इसको भी बदल देते हैं।
इसको भी चेंज आउट कर देते हैं। सो ये एक और चीज़ है। और बायोमास को डिस्पोज ऑफ करने के लिए बायो वेस्ट जैसे ड्राई लीव्स हैं, डेड ब्रांचेज हैं, ग्रास है, उनको हम लोग पहले श्रेडिंग प्रोसेस से अलग करते हैं, फिर मिक्स करते हैं बायोगैस डाइजेस्टर के अंदर और इनको कन्वर्ट करने की कोशिश करते हैं सिन गैस के अंदर या और सारी चीज़ों के अंदर। So this was the thing. जो पॉलीमर वेस्ट है, जैसे प्लास्टिक से आपका सैनिटरी वेस्ट है, उनको डिस्पोज ऑफ करते हैं पायरोलाइसिस या प्लाज्मा गैसिफिकेशन के अंदर। जो पायरोलाइसिस प्रोसेस होता है उसमें हम लोग क्या करते हैं, पायरोलाइसिस के अंदर polymer waste is heated at a temperature of 400 to 600 degree Celsius in anaerobic environment in the presence of a catalyst. जो वोलेटाइल मैटर है पॉलीमर वेस्ट का, it comes out as a result of heating which on condensation gives pyrolysis oil. तो हम लोगों को एक ऑयल मिल जाता है और जो नॉन कंडेंस सिन गैस है या क्रूड पायरोलाइसिस ऑयल है उसको प्यूरिफाई करने के बाद उसको हम लोग हीटिंग पर्पस के लिए इस्तेमाल कर लेते हैं। As simple as that. अपनी अगली PIB की खबर पे चलते हैं। तो प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी ने किसान सूर्योदय योजना को लॉन्च किया है गुजरात में। ठीक है, पहले से ही एक योजना थी हमारी दिनकर योजना, आप ये कह सकते हो उसी योजना को एक्सटेंड किया गया है नए नाम से। They are using a new name but a new योजना, किसान सूर्योदय योजना। स्कीम के अंदर डे टाइम इलेक्ट्रिसिटी, दिन में इलेक्ट्रिसिटी प्रोवाइड की जाएगी फार्मर्स को, स्पेशली सिर्फ और सिर्फ गुजरात के फार्मर्स के लिए इस्तेमाल की जाएगी ये, और उनको इरिगेशन और फार्मिंग पर्पस के लिए प्रोवाइड की जाएगी। 16 घंटे की पावर सप्लाई दी जाएगी। पहले ज़्यादातर जो फार्मर्स थे उनको इरिगेशन के लिए रात में पानी मिलता था and they had to wake up all night. Girnar और जूनागढ़ के जो फार्मर्स हैं वो वाइल्ड एनिमल से बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम फेस कर रहे थे। किसान सूर्योदय योजना की मदद से सुबह 5 बजे से लेकर रात में 9 बजे तक इलेक्ट्रिसिटी प्रोवाइड की जाएगी। ठीक है, जैसे these are the main things of Kisan Suryoday Yojana. Guys, price monitoring and resource unit को सेटअप किया गया है गोवा के अंदर under the NPPA, national pharmaceutical pricing authority. हमारे देश में जो ड्रग्स होते हैं, मेडिकल डिवाइसेस होते हैं, उनके प्राइजेस को देखना, उनके क्वालिटी स्टैंडर्ड्स को देखने की जिम्मेदारी नेशनल फार्मास्यूटिकल प्राइसिंग अथॉरिटी की है, एनपीपी की पीए की है। तो price monitoring and resource unit setup in Goa under the aegis of the National Pharmaceutical and Pricing Authority. So NPPA was constituted as an attached office of Department of Pharmaceuticals, Ministry of Chemical and Fertilizer in 1997. एक इंडिपेंडेंट रेगुलेटर के रूप में काम करती है हमारे ड्रग्स के प्राइस और उनकी अवेलेबिलिटी एक अफोर्डेबल प्राइस पे हो, ये इंश्योर करना एनपीपीए का काम होता है। एनपीपीए का काम होता है जो ड्रग्स प्राइस कंट्रोल ऑर्डर है उनको फॉलो किया जाए सब लोगों द्वारा। To deal with all legal matters arising out of the decision of the authority, कि जितने भी ड्रग्स हैं उनकी कोई शॉर्टेज ना हो, मेंटेन करना प्रोडक्शन, एक्सपोर्ट, इंपोर्ट सारे ड्रग्स की, वो भी यही देखती है। और प्राइसिंग लोगों को इम्पैक्ट ना करे, ठीक है। सेंट्रल गवर्नमेंट में कोई भी चेंजेस लाने हैं, ये सारे काम एनपीपीए करती है। गाइस, आईटीबीपी का भी रेजिंग डे था, fifty ninth raising day of ITBP. ITBP को बेसिकली हम लोगों ने इंडो चाइना वॉर के अंदर twenty fourth of October 1962 में रेज आउट किया था। हमारे देश के स्पेशली जो चाइना बॉर्डर्स हैं उनको प्रोटेक्ट करने की जिम्मेदारी आईटीबीपी की रहती है। It has a guarding duty from Karakoram pass in Ladakh to Jalepla to Jachepla sorry Jachepla in Arunachal Pradesh. खासकर जो एंटी नक्सल ऑपरेशंस हैं या इंटरनल सिक्योरिटी ड्यूटीज़ हैं उसमें आईटीबीपी एक सुपर इंपॉर्टेंट रोल प्ले करती है। They are specialised mountain forces. ITBP is headed by director general who is an IPS officer. And ITBP के ऊपर एक आ, आप काफ़ी सारी डॉक्यूमेंट्री भी हैं, उन्हें भी आप लोग ज़रूर देखना, है ना। So this was all for today guys, आज के लिए इतना ही था। उम्मीद करता हूँ आपको मज़ा आया होगा, आपने नई नई चीज़ें सीखी होंगी। डू नॉट फॉरगेट कि आप लोग इस सेशन को लाइक करें, शेयर करें और रोज़ सुबह नौ बजे आप लोग मुझसे मिलें, है ना। रोज़ सुबह नौ बजे मिला करिए। Half an hour to forty minutes की आपकी क्लास होती है और इस क्लास में आपको नई नई चीज़ें सीखने को मिलती है ना। You will learn new new things. So इसी तरीके से देखते रहिए, एंजॉय करते रहिए। Love and peace from my side. Thank you for having me here guys and have a great day ahead.